गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज का हमारा टोपिक है बिल्टिश संसद आज हम बिल्टिश संसद की रचना के बारे में देखेंगे सिधान्तिक द्रश्टी से बिल्टिश संसद में तीन अंग हैं लोर्ड सभा, कॉमन सभा और राजमुकुट लोर्ड सभा को उच सदन क और जो लोर्ड सभा है वह उच सदन है और जो कॉमन सभा है वह निमिन सदन है वास्तम में कॉमन सभा की शक्तियं लोर्ड सभा की तुल्ना में बहुत ज़्यादा विस्तरित और महlle पूरन हैं व्याभार में हम देखें तो कॉम्मन सभा को ही बिर्टिश संसद का प्राइव आची समझा जाता है इसके सदस्य हैं वो 646 होते हैं और इनका चुनाव जनता के दवारा किया जाता है कॉम्मन सभा की वर्तमान सदस्य संख्या मैंने आपको बताई है 646 और ये सब सदस्य निर्वाचित होकर आते हैं और इन्हें MP कहते हैं जैसे हमारे यहां पे MP कहते हैं Member of Parliament या संसद सदस्य कहा जाता है संसद के बाहर का कोई भी संगठन संसद सदस्यों को अपने पद से नहीं हटा सकता संसद में अपने कारेपालन के दोरान वो जो भाशन देते हैं अन्य गतिविदियों में हिस्सा लेते हैं उसके लिए इन सदस्यों पर मुकदमा भी नहीं चलाया जा सकता अब हम देखते हैं Common सभा का कारेकाल भारत की भांती ही 5 वर्ष कारेकाल है लेकिन इसे इससे पहले भी भंग किया जा सकता है या फिर संसदी अधिनियमों के दोरा इसका कारेकाल बढ़ाया जा सकता है Common सभा अपने अध्यक्ष या सभा अध्यक्ष के अनुशाशन में काम करते हैं ये हमने ब्रिटेन की Common सभा की सनरंचना देख ले अब हम ब्रिटेन के उच सदन लोड सभा की सनरंचना देख लेते हैं इंग्लेंड में एकात्मक शाशन परनाली है इसलिए वहां दूसरे सदन के लिए ये आवश्यक नहीं कि वो राज्यों का परती निदित्तव करें और यहां पर जन सभारन के जो ये लोड सभा के मेंबर हैं ये जनता के दवारा निर्वाचित नहीं होते इन में कुछ तो वंश परंपरा से लोड सभा की सदस्यता पाते हैं या वे प्रोहित वरक के उचा अधिकारियों के नाते लोड सभा के सदस्या मानने जाते हैं या फिर उन्हें विशेश योग्यता देश सेवा आदि के लिए जीवन भर के लिए लोर्ड सभा के रूम में मैंबर के रूम में मनोनित कर दिया जाता है अक्टूबर 1999 के बाद वन्ष परंपरागत लोर्डों को लोर्ड सभा में बैठने का अधिकार नहीं रहा यह important को आपके बन जाएगा प्रशन 1999 के बाद से सदस्य ववन्ष परंपरा के अधार पे वो बैठकों में भाग नहीं लेते लोर्ड सभा की सदस्य संख्या है वो निश्चित नहीं है एक हजार सत्यासी है वो मेंबर्स हैं लोर्ड सभा में लेकिन वो संख्या है वो कम ज़ादा होती रहती है लोर्ड सभा के स्क्रिय मेंबरों की संख्या 400 से भी ककम रहती है इस सभा के सदस्यों के नाम से पहले सम्मान पूर्वक लोर्ड शबद का प्रियोग किया जाता है महिलाओं के लिए लेड़ी शबद परचलित है बहुत कम लोर्ड इस सभा में एक्टिव भूमिका निभाते हैं इसमें नो विधी लोर्ड भी सम्मलित होते हैं उनकी भूमिका नियाईक विशेशगे होने के कारण आज जीवन निउव्द किये जाते हैं लोड सभा के जो अध्यक्ष हैं उन्हें लाड चांसलर कहा जाता है तो हमने लोड सभा के बारे में देखा कि इसकी सदस्य संख्या है वो निश्चित नहीं है और इसके जो न्युक्ति है वो वंश परंपरा मनोनेयन के आधार पर की जा सकती है तो इस परकार लोड सभा एक कुलीन तंतरिय संस्था का पर्ति निधित्तव करता है और इसके अध्यक्ष को लाड चांसलर कहा जाता है अब हमने जो मोटा मोटा देखा वो ये है कि बिटिश संस्थ के तीन अंग है उच्च सदन, लोड सभा, निमन सदन, कौमन सभा और राजमोकोट मतलब समराठ जो हम कारेपाले कामे पहले अध्यन कर चुके हैं अब है बिटिश संसथ का महत्तव तो इसके बारे में A.V. Dice ने कानोनी दरश्टी से संसथ की समपरभूता इंगलेंड की राजमितिक संस्था की परमुख विशेशता है इंगलेंड के अंदर जो संसथ की सर्वोचता है जैसे हमने अमेरिका के सविधान में देखा ना कि अमेरिका के सविधान में सविधान सर्वोच है उसी परकार बिर्टिस संसथ के अंदर संसथ के बिर्टिस संसथ की सर्वोचता है बिर्टिस संसथ को संपरभू संपन मानने का मुख्या कारण क्या है कि वहाँ कोई लिखित सविधान नहीं है शाशन परनाली से जुड़ी हुई फरथाएं नयाक दरष्टी कौन और संसद के अधीनियम ही वहाँ के सुविधान के आधार है इसलिए संसद के अधीनियम कानून की दरष्टी से सर्वो प्रिय हैं इसके माध्यम से फरथा को भी बदला जा सकता है बिज्जिस संसद की सर्वोचता को सिद्ध करने के लिए जैसे की डी लॉम ये विचारक हैं उन्होंने कहा था बिज्टिस संसद सिस्त्री को पुरुष और पुरुष को सिस्त्री बनाने के अतिरिक सब कुछ कर सकती है ये फेमस कोटेशन है ये 2014 कोले सहयक आचारे की जो भरती थी उसमें आया था ये कोटेशन थी और पुछा था ये किस विचारक की है तो डी लॉम है मतलब महिला को पुरुष और पुरुष को महिला बनाने के अलावा बिज़ती संसद सब कुछ कर सकती है यह बिज़ती संसद की सरवोचता को सिद्ध करती है धन्यवाद स्टूडेंट कल हम संसद के कारे पढ़ेंगे